नमस्कार में हुरिचा शर्म और आप देख रहे हैं भारत लाइब कोरोना वाइरस के खिलाफ जंग में अब पूरा देश एक जूट हो गया है प्रधान मंत्री नरेद्र मोदी ने भी एक बड़ा एलान कर दिया है दर असल आज जो कैबिनेट मिटिंग हुई है जिसमें ये फैसला लिया गया है कि सांसद निधी यानि सांसद फंड को दो साल के लिए स्थगित कर दिया गया है और अब उप राष्ट्रपती, राष्ट्रपती और राजेपाल की सेलरी में भी 30% की कटाओती हुई है और ये जिम्मेदारी निभाते हुँ उन्होंने खुद अपनी इक्षा के अनुसार ये फैसला लिया है पहली बार देश में ऐसा हुआ है कि कोई कैबिनेट जो मिटिंग है वो विडियो कॉन्फरेंसिंग के जरिये हुई है आनन पानन में ये मिटिंग हुई थी और इसमें एक बड़ा अपडेट सामने आया एक बड़ा फैसला लिया गया है कि अब सांसद नेधी यानि सांसद फंड को दो साल तक के लिए स्थागित कर दिया जाएगा और अब सांसदों की सेलरी में 30 प्रतीशत की कमी होगी 30 प्रतीशत की कटाउती की गई है इसके पहले भी कई ऐसी पार्टियां है कई ऐसे विधायक और कई ऐसे नेता है जिन्होंने अपनी सेलरी सरकार के फंड में दी है मुख्यमंत्री की अगर बात करें बिहार की बात करें तो बिहार में भी मुख्यमंत्री कोश में कई जिम्मेदाल नागरी अपनी जिम्मेदाली निभाते हुए कुछ ना कुछ डोनेट किया है और ये डोनेशन सिर्फ अपने देश के नाम का है ये डोनेशन जो है वो बिहार के नाम का है क्योंकि कोरोना से पूरा देश जूज रहा है पूरा विश्व जूज रहा है और ऐसा ऐसे वक्त में सभी को आगे आना है तभी हम इस आपदा से इस विप्दा की घड़ि से लड़ पाएंगे और कही ना कही जहां पीम ने एक तरफ कहा था कि दिया जलाना है ताकि कोरोना रूपय अंधिकार जो है वो दूर हो पाए और कही ना कही एक जूटता दिखी है कल रातरी के 9 बजे 9 मिनट के लिए जिस तरह से आलम दिखा नजारा दिखा वो कही ना कही देश की एक दाब बताता है और एक बार फिर से आज कैबिनेट की मिटिंग में ये बड़ा फैसला लिया गया है देश के हित में ये फैसला है और कही ना कही इसका इंपेक्ट लोगो नेताओं की है जिनको आम आगमी ने अपना वोट देकर अपना प्रतिनिधी चुना था और अब उस जिम्यदारी को निभाई जा रही है तो ये एक बड़ा अपडेट है कोरोना से जुड़ी हुई कि जिस तरह से कोरोना का प्रकोब, कोरोना का साया पूरे देश पर मढ़ सरकार जो है वो ततपर हो गई है, वो तयार है इस आपड़ा से निपटने के लिए, हमारी आपसे अपील है कि आप भी घरों में रहिए, स्वस्त रहिए क्योंकि अब जिम्यदारी काफी बढ़ गई है, ना सिर्फ आम आदमी बलकि राजनेतिक पार्टियों के भी समाज का बेध्यान रखे, सुरक्षा बनाए रखे, अपनी सुरक्षा आपके हाथ में है, अगर आप सुरक्षत रहते हैं, तो पूरा समाज सुरक्षत रहेगा, तो बिहार सुरक्षत रहेगा, पूरा देश सुरक्षत रहेगा, तो कहीं ना कहीं यह जिम्यदारी आपकी एक अपने आप को. आप लोग डाउन में घर में रखे सुरक्षित रखे और अपने हातों को झरूरत होए कुरोना से पूरे तरके से बच रहें और आगे लोगों को भी संदेश दे की ぉ faire पहन के रहें घरों में रहें स्वस्त रहें और सुरक्षित रहें बागी के अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें और देखते रहें भारत लाइब नमस्कार अगर वीडियो पसंद आई और रुवा बिहार के राजनी और बिहारियत से सरोकार रखे नी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ले ओजे गो घंटी बाग उकरा बटन दबा देला से कुल सठीक और मारक ख़बर रुवा मुफ्त में मिल जाए अगर रुवा पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहता ने तो जॉइन बटन दबा दे पेटियम नमबर नोटकली 9386816700 धन्यवाद